वो कौवा बहुत आलसी था, हमेशा घर में सोया रहता, कोई काम धंधा ना करता। उसकी पत्नी गोरी कौवी अपने पति को लेकर बहुत परेशान थी।
उठो कालू उठो, मैं दो दिन से भूखी हूँ, जाओ और मेरे लिए कुछ खाने को लाओ। तुमसे मेरा आराम देखा नहीं जाता, जब देखो लड़ती ही रहती हो। जाओ आज का भोजन तुम ले आओ, कल मैं ले आऊंगा।
फिर हर रोज की तरह कालू को सोता छोड़ गोरी कौवी भोजन की खोज में निकल जाती है। गोरी, क्या बात है, आप ऐसे रो क्यों रही हो?
क्या बताऊं चिड़िया बहन, मेरा पति हर समय सोता रहता है, ना भोजन लेने जाता है और ना ही घर के किसी काम में मेरी मदद करता है।
ये कालू ना जाने कब सुधरेगा।
मेरे पास एक उपाय है, अगर कालू को सीधा करना है तो। कबूतर भैया बताएं, अगर ऐसे ही चलता रहा तो मैं आत्महत्या कर लूंगी। मैं ऐसे नहीं जी सकती, वो मुझे बहुत तंग करता है। गोरी, तुम मेरे घर में आ जाओ और कुछ दिन मेरे घर में ही रहना, और मैं कालू से जाकर कहता हूँ कि तुम्हारी पत्नी ने उससे तंग आकर आत्महत्या कर ली है।
मैं सब समझ गई और ऐसे kalukauwa खुद को जरूर बदल लेगा।
अगर मेरा पति ऐसे सुधर जाए तो मैं ऐसा नाटक करूंगी कि कालू सच में यही समझेगा कि मैं मर गई हूँ।
फिर गोरी कौवी कबूतर के साथ उसके घर चली जाती है और चिड़िया कौवे के पास जाती है। kalukauwa अभी तक सोया हुआ था। कालू उठो, तुम यहाँ सोए हुए हो और तुम्हारी पत्नी ने आत्महत्या कर ली है। kalukauwa तुरंत उठकर बैठ जाता है।
क्या ये तुम क्या कह रही हो चिड़िया?
हाँ कालू भैया, मैं और कबूतर नदी पर बैठे हुए थे और तुम्हारी पत्नी ने नदी में कूदकर अपनी जान दे दी। हमने उसे रोकना चाहा परंतु वो ना रुकी। कबूतर भी वहाँ आ जाता है।
बेशरम, तुमसे तंग आकर मर गई बेचारी गोरी। अगर सुधर जाते तो आज वो अपनी जान से ना जाती। मुझे माफ करो मेरे दोस्तों, मेरे कारण मेरी पत्नी मर गई। मैंने बहुत दुख दिया उसे, मैंने उसे कभी खुशी ना दी।
अब पछताने से क्या फायदा, चलो कबूतर चलें। अब ये अकेला रहेगा तो इसे पता चलेगा कि गोरी से कितने जुल्म किए हैं इसने। कबूतर और चिड़िया वहां से चले जाते हैं और kalukauwa बैठा रोता रहता है।
क्या कालू रो रहा था जब कालू से तुमने मेरे मरने का कहा? वो बहुत रो रहा और पछता रहा था अपने किए पर।
गोरी, अब आप रात को जाना और आत्मा बनकर कालू से बात करना।
चिड़िया और कबूतर, आपने बहुत अच्छा उपाय निकाला, मुझे पूरा विश्वास है अब कालू सुधर जाएगा।
फिर जंगल में रात हो जाती है और गोरी कौवी रात के अंधेरे में अपने घर जाती है। वो खिड़की में जाकर बैठ जाती है। कालू बैठा अभी तक रो रहा था।
गोरी, तुमने ऐसा क्यों किया? अगर तुम जिंदा होती तो अब मैं तुम्हारे लिए तरह तरह के भोजन लाता, सब काम करता। कालू, मैं मर गई, मैं जीना नहीं चाहती थी, तुमने मेरी जान ली है। गो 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 गोरी, गोरी, तुम कहाँ हो? मैं गोरी नहीं हूँ, मैं गोरी की आत्मा हूँ। अगर तुम मेरी आत्मा को शांति पहुँचाना चाहते हो तो कल से सुबह उठकर भोजन लेने जाया करो और मेहनत किया करो, अपने घर की मरम्मत करो। मेरे जीते हुए तो तुमने कभी काम ना किया, अब मेरे मरने के बाद ही खुद को ठीक कर लो। गोरी की आत्मा जी, किसी तरह वापस आ जाओ, तुम मेरे पास आ जाओ, मैं सब करूँगा। मैं हर रोज भोजन लेने जाऊंगा, मैं सब काम करूँगा। तुम खुद को बदलो, तुम खुद को बदलोगे तो फिर मैं तुम्हारे पास वापस आ सकती हूँ।
ऐसा कहते हुए गोरी वहाँ से चली जाती है। गोरी, क्या अभी तक कालू रो रहा था?
हाँ चिड़िया बहन, जब मैंने उसे कहा कि मैं गोरी की आत्मा हूँ तो वो मेरी विनती कर रहा था कि वापस आ जाओ। तो फिर तुमने क्या कहा कालू से? यही कि अगर वो कल से भोजन लाए और घर के काम करे तो फिर मैं वापस आ जाऊंगी।
दूसरे रोज kalukauwa सुबह सुबह ही घर से निकलता है। वह जंगल में जाता है और भोजन की खोज करता है। वो भोजन घर ले जाता है और फिर अपने घर की मरम्मत भी करता है। वो सारा दिन काम करता है। फिर जब शाम होती है तो वो घर में बैठकर फिर से अपनी पत्नी की आत्मा का इंतजार करने लगता है। कबूतर और चिड़िया गोरी को साथ लेकर कालू के पास आते हैं।
चिड़िया और कबूतर, मेरी पत्नी की आत्मा आपको कहाँ से मिली है?
कालू भैया, आज आपने आलसी छोड़ दी और सारे काम किए, इसलिए हमने आपकी पत्नी की आत्मा को विनती की है कि वो गोरी का शरीर उसे वापस लौटा दे।
हाँ कालू, मैं फिर से वापस आ गई हूँ। अगर विश्वास नहीं तो मुझे पंख लगा कर देख लो।
फिर डरते डरते कालू गोरी को पंख लगाता है।
मेरी पत्नी फिर से जिंदा हो गई, अब मैं फिर कभी अपनी पत्नी को परेशान नहीं करूँगा।
ऐसे kalukauwa सुधर जाता है और सारे काम करता है। वो खुद को बदल लेता है। दो रोज से चिड़िया के बेटे कुकू के पेट में बहुत दर्द था। वो दर्द से रो रहा था।
मम्मा, मम्मा, अब मेरे पेट में दर्द पहले से भी बढ़ गया है।
चले बेटा, मैं अपने बेटे की दवा ले आती हूँ। चिड़िया अपने बेटे को साथ लेकर बुलबुल डॉक्टर के पास जाती है। वहाँ कुछ और पक्षी भी अपने अपने बच्चों को लेकर आए हुए थे।
चिड़िया, तुम्हारे बेटे को क्या हुआ है?
मेरे बेटे के पेट में कुछ दिनों से दर्द हो रहा है।
मेरे जग्गू का पेट भी खराब रहता है, मैं भी अपने जग्गू की दवा लेने आई हूँ।
डॉक्टर बुलबुल बहुत हैरान थी कि ऐसा क्या है कि सभी जंगल के छोटे पक्षियों के पेट में अचानक दर्द क्यों शुरू हो गया है। आजकल मेरे पास जो पक्षी आता है उसके पेट में दर्द ही होता है। हमारे जंगल में पहले तो ऐसी कोई वबा ना थी। बुलबुल दी, मैं तो अपने बेटे को बाहर की चीज़ें भी नहीं खाने देती, फिर भी मेरे बेटे के पेट का दर्द ठीक नहीं हो रहा। मेरे पास एक उपाय है और मुझे पता चल गया है कि आखिर सबके पेट में दर्द क्यों हो रहा है।
बताएं बताएं बुलबुल दी, ऐसा क्यों हो रहा है?
चिड़िया, क्या आप अपने घर को साफ रखती हो? क्यों नहीं बुलबुल दी, मैं अपने खाने के बर्तन हमेशा धोकर इस्तेमाल करती हूँ और अपने घर की सफाई का अच्छे से ख्याल रखती हूँ।
चिड़िया, आपका घर वही नहीं है जहाँ आप रहती हो, बल्कि ये सारा जंगल आप सब पक्षियों का घर है। अपने बच्चों को सेहतमंद और स्वस्थ रखने के लिए आप इस जंगल की सफाई का भी ख्याल रखें। बुलबुल दी, बात तो आपकी ठीक है, हम सब पक्षी ऐसा ही करते हैं। हम अपने घरों का सारा कूड़ा उठाकर रास्ते में फेंक देते हैं। और तो और कल मैंने देखा कि लूसी कबूतरी अपने घर का कूड़ा नदी में फेंक रही थी।
हम्म, तो अब बात पता चली असल। अगर ऐसे कूड़े वाला गंदा पानी इस्तेमाल करोगे तो फिर आपके बच्चे कैसे स्वस्थ हो सकते हैं। आप जाएं और सबसे पहले अपने जंगल को साफ करें और वो नदी जिससे आप सब पानी पीते हैं उसे साफ करें और फिर कुछ ही दिनों में सब ठीक हो जाएगा। ऐसे वो सब पक्षी वहाँ से चले जाते हैं। वो सब एक जगह इकट्ठे होते हैं।
तोते, मैं और चिड़िया बुलबुल के पास गए थे और बुलबुल ने बताया है कि जब तक हम अपने जंगल को साफ नहीं करेंगे हमारे बच्चे स्वस्थ नहीं होंगे। तो फिर क्या करना होगा हमें?
हम सब मिलकर अपने जंगल को साफ करेंगे। हम अपने अपने काम बांट लेंगे। जैसे मैं नदी से प्लास्टिक बैग और कचरा साफ करूंगी।
और मैं जंगल के बाजारों से कचरा उठाऊंगा। मैं घरों के बाहर जितना भी कूड़ा है वो उठाऊंगा।
और गोरी बहन, आप क्या करेंगी?
मैं अपने जंगल में पेड़ लगाऊंगी। ज़्यादा पेड़ होंगे तो हमें साफ और ताज़ा हवा मिलेगी, तो फिर ही हमारे जंगल में पेट दर्द की वबा ख़त्म होगी।
वो सब ऐसे अपने अपने काम बांट लेते हैं। चिड़िया नदी पर जाती है और नदी से प्लास्टिक बैग उठाना शुरू करती है और सारी गंदगी साफ करती है, जिसे देख नदी का पानी तो आज बहुत खुश था।
चिड़िया, मैं बहुत परेशान थी क्योंकि जब आप मेरा पानी पीते थे तो बहुत सारे कीटाणु आपके पेट में चले जाते थे, जिससे आप सब बीमार होते थे और मुझे भी मेरा पानी बहुत गंदा लगता था। मुझे तो गंदी बू आने लगी थी अपने पानी से।
नदी बहन, मैं शर्मिंदा हूँ, बल्कि हम सब पक्षी ही अपने किए पर शर्मिंदा हैं। हमने अपने जंगल को बहुत गंदा कर दिया था और अब जब हमारे बच्चे बीमार होने लगे तब जाकर हमें पता चला कि जंगल की सफाई कितनी ज़रूरी है।
तोता भी जंगल के सभी रास्तों से रैपर्स उठाता है, वो सारे रास्ते साफ कर देता है। कबूतर अस्पताल और स्कूलों के इर्द गिर्द से कचरा उठाता है, पुरानी सिरंजें इकट्ठी करता है और उन्हें ज़ाया करता है। आजकल तो गोरी भी बहुत अच्छे से अपना काम कर रही थी क्योंकि अब उसका अपना बेटा जो बीमार रहने लगा था। गोरी सारे जंगल में नए पौधे लगाती है और उन्हें पानी देती है। एक दो दिन में सारा जंगल साफ हो जाता है।
मम्मा, मम्मा, मैं आज बहुत खुश हूँ, मेरा पेट टीका लगवाए बिना ही ठीक हो गया।
ऐसे सभी छोटे पक्षी एक दो दिन में स्वस्थ हो जाते हैं और वो सब पक्षी वादा करते हैं कि वो फिर कभी अपने जंगल को गंदा नहीं करेंगे। प्यारे दोस्तों, अपने गली, मोहल्ले, शहर, देश को अपना घर ही समझें और जैसे आप चाहते हैं कि आपका घर साफ हो, घर में गंदगी ना हो, ऐसे ही अपने देश को साफ रखें।